OnePlus दोस्तो 9 स्रीज में एक नया स्मार्टफोन को इंडिया में लाउंच करने वाला है OnePlus 9 RT के नाम से आज दोस्तो इस स्मार्टफोन को इंडिया के BIA Certification पे spot कर लिये गया है इसके लावा दोस्तो इस स्मार्टफोन का सारा specification रिसेंटली लीक हो गया था इविन प्राइज भी लीक हो चुका है जो आगे आपके सथ वीडियो में शेर करने वाला हूँ इस वीडियो में दोस्तों आपसे बात करने वाला हूँ इसी OnePlus 9 RTA स्मार्टफोन के डिटेल से स्पासिफिकेशन के बारे में इंडिया में किस प्राइज पर आ सकता है और कब तक इग्जैक्टली है स्मार्टफोन इंडिया में लाँच होगा यह सारी चीओ पर आगए आपके सथ वीडियो में बात करने वाला हूँ लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप चाहाँ पहली बढ़ा है साथ में दोस्तों आपको यहां पर 120Hz refresh rate का आपको support मिल जाएगा टॉप के आपको left side में एक single punch hole design के साथ आने वाला है और front side में दोस्तों आपको Corning Gorilla Glass 5 का protection मिल जाएगा security की बात करते हैं दोस्तों तो आपको यहां पर face unlock का features मिल जाएगा इसके लाएगा दोस्तों आपको यहां पर in display fingerprint मिलने वाला है और आप दोस्तों बात कर लेते हैं प्रोसेसर के बारे में तो 1 प्लस 9RT में आपको performance के लिए Qualcomm का Snapdragon 870 के साथ आने वाला है यह जो प्रोसेसर है दोस्तों 7 nanometer पर आता है 5G को support करता है बताये जाले दोस्तों कि 3 वरिंड में आ सकता है 8GB, 120, 8GB, 8GB, 256GB internal storage और तीसा वरिंड होगा 12GB RAM, 256GB internal storage इसके लाएगा दोस्तों बात कर लेते हैं storage और RAM support के बारे में तो LPDDR4X RAM का आपको support मिलेगा UFS 3.1 storage type का आपको support मिलने वाला है जहाँ आप सब्सक्राइब बात करों दोस्तों software के बारे में तो out of the box आपको Android 12 मिलने वाला है जहाँ आपको customize किया जाएगा oxygen waste 12 के साथ जहाँ दोस्तों OnePlus का ये पहला smartphone होगा जहाँ आपको out of the box oxygen waste 12 देखने को मिलेगा बैटरी की बात करते हैं दोस्तों तो आपको आपको 4500 image का मिलने वाला है 65 watt fasting support के साथ आएगा और box में आपको 65 watt का चाजर मिल जाएगा इसके लागों दोस्तों बात कर लेते हैं डिजाइन और कामराज के बारे में तो OnePlus 9RT का जो डिजाइन है दोस्तों आपको कुछ इस तरही का मिलने वाला है glass body के साथ आएगा matte finishing आपको देखने को मिलेगा और जो frame है दोस्तों आपको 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 आलमूनियम का मिलने वाला है इसका लागों दोस्तों आपको rear side में IMX 766 बाकी के जो दो सेंसर है दोस्तों 16MP का अल्ट्रा ओवड लेंस और 2MP का आपको ब्लाक और वाइट लेंस मिल जाएगा जहां बसक्रों बात करूँ दोस्तों selfie camera के बारे में तो front side में आपको आपको 16MP का मिलने वाला है और selfie camera में दोस्तों सोनी का संसर यूज के जाएगा IMX 471 कुछ additional features की बात करते हैं दोस्तों 5G का आपको support मिल जागा NFC का आपको support मिल जागा studio speaker आपको मिलने वाला है शायद से आपको आपको 3.4 लूज जाग दिखने को नहीं मिलेगा box में आपको dongle मिल जागा tap support to 3.4 लूज जाग के लिए और यहाँ पर दोस्तों आपको dual nano sim card का support मिलने वाला है SD card का option आपको नहीं मिलेगा और यहाँ फाइन दोस्तों बात कर लेते हैं price और इंडिया launch date के बार में तो 1 plus 9 RT को बदाय जागा दोस्तों कि 3 वरिंड में launch के जा सकता है base वरिंट होगा 8 GB, 128 GB और दूसा वरिंट होगा 8 GB, 256 GB internal storage और तीसा वरिंट होगा 12 GB RAM, 256 GB internal storage price के एकर मैं बात करूँ दोस्तों तो जो price leak हुआ दोस्तों उसके according जो इसका base वरिंट होगा 8 GB, 128 GB तक्रीबन दोस्तों 2999 यूआन के आसपास में channel launch होगा अगर आपको calculate करके बताओं दोस्तों तक्रीबन 34,000 यूपे के आसपास में हो सकता है let's see दोस्तों इंडिया में किस price पे आता है 34,000 यूपे के तो आसपास में नहीं आना चाहिए थोड़ा बहुत जादा हो सकता है आपको क्या लगता है दोस्तों ये सारे specs से साथ अगर इंडिया में आता है तो क्या price आप expect कर रहे हो आप मुझे comment करके बता सकते है और आप दोस्तों बात कर लेते हैं इंडिया launch date के बारे में तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको वीडियो का starting बता दिया है 1 plus 9 RTS smartphone को दोस्तों इंडिया के BIA certification पर spot कर लिया गया है तो बहुत ही जल इंडिया में launch होने मेला है previous जो leaks हा रहा था दोस्तों उसमें बताया जा रहा था कि October के meet तक यह smartphone आपको इंडिया में दिखनी को मिलेगा यह बहुत जादा हुआ दोस्तों तो October 20 के बाद इंडिया में 100% launch होगा बड़ आप ऐसा नहीं लग रहा है दोस्तों क्योंकि इंडिया के BIA's पर लिस्ट हो गया है यह बहुत जादा हुआ तो October में तो launch 100% होगा बाकि आपको क्या कहना है दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं उमीद करते हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा मिलता हूँ आप से किसी ओफ वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद